ये आमतौर पे कुंडलिनी जागरण में, मानस साधनाओं में या सिद्ध जाप करने से ऐसा होता है। व्यक्ति जो है बुरी आदतों से मुक्त हो जाता है, बुरे विचारों से मुक्त हो जाता है, बीमारियों से मुक्त होता जाता है और उसको अच्छा करने के विचार आते हैं, अच्छे काम करने के विचार आते हैं। कोई शराबी है, शराब छोड़ देगा। कोई व्यक्ति वेजिटेरियन नहीं है, नॉनवेज खाता है तो वो वेजिटेरियन हो जाएगा। किसी भी व्यक्ति को मान लीजिए कोई भी बुरी आदत होगी, हस्त मैथुन या और कुछ कुछ भी, कोई भी जिसको भी वो गलत मानता है या कोई लड़की बाज हो और कुछ हो, तो वो सब बुरी आदतें जो हैं व्यक्ति की, जहाँ आदतों की बात है, ज़रूरत की बात नहीं कर रहा हूँ, तो व्यसन जहाँ है वो छूट जाएँगे, ठीक है। और व्यक्ति जो है अपना विकास कर सकेगा, अच्छे कामों की तरफ, धर्म के कार्य करने की तरफ बढ़ चलेगा। तो जापों का, मानस साधना का ये फायदा होता है। जाप से, मानस साधना से ऐसा व्यक्ति, ऐसा साधक अपना, अपने परिवार का, अपने गांव शहर का, अपने देश का, राज्य का और पूरे संसार का, विश्व का भला करने में समर्थ हो सकता है। इसीलिए व्यक्ति को स्वार्थी नहीं, निस्वार्थी होना चाहिए, जिससे वो सभी जीवों का भला कर सके। अब इस मार्ग में अड़चन कैसे हटानी है? कोई साधक सोचे कि साधना कर ली और फिर वो बाहर अपने जीवन में कुछ भी उटपटांग करेगा या पाप करेगा तो काम चल जाएगा, ऐसा नहीं। जो साधक सात्विक साधनाएं करते हैं, और सात्विक साधनाएं ही करनी चाहिए, तामसिक साधनाएं अवॉइड कीजिए। तो सात्विक साधनाओं में व्यक्ति को जानवरों को खाना खिलाए, सभी के साथ अच्छा व्यवहार करे, व्यर्थ में क्रोध ना करे, अच्छे अच्छे काम करे, संसार कल्याण की सोचे, विश्व कल्याण की सोचे और उसके लिए कार्य करे कर, कर सकता हो तो यथासंभव। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई अपनी प्रॉपर्टी दान में दे, यथासंभव अपने आप को ठीक रखते हुए, अपने परिवार का गुजारा करते हुए, अपना गुजारा करते हुए व्यक्ति जो भी अच्छे काम कर सकता है वो शुद्ध मन से, साफ मन से ज़रूर करे। और इसीलिए ना करे कि एक बार साधना पूरी हो जाए बाद में मैं देख लूँगा, नहीं, इसीलिए करे कि अब उसे अच्छे ही काम करते हुए अपना जीवन जीना है। ऐसा करने से उसका कल्याण होगा, ठीक है, ताकि उसी की शक्ति उसी का नाश ना कर दे या उसी का बुरा ना कर दे। चाहे व्यक्ति तमोगुणी साधनाएं करे, चाहे सात्विक साधनाएं करे। यदि व्यक्ति पाप करेगा तो उसके परिणामों से कैसे बचेगा? इसीलिए व्यक्ति को चाहिए कि शुद्ध और साफ मन से अच्छे ही काम करे और आगे बढ़े। तो ये भक्तिमय मेथड जो है, ये कुंडलिनी जागरण के लिए सबसे आसान है। इसमें आपको चिंता नहीं करनी कौन से चक्र पे आ गई, क्या हो गया, ऊपर उठाना है, नीचे करना है, क्या करना है, तबीयत खराब है, ठीक है, क्या है, तबीयत खराब तो नहीं है, तो सब कुछ ऑटोमेटिकली होगा और साधना कंटिन्यू कीजिए, कल्याण होगा। नमस्कार।